दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को बताने वाला हूं कि यहां पर अगर आप ट्रेन से सफ़र कर रहे हैं और फिर किसी भी वजह से अगर आपके पास टिकट नहीं है और जब यहाँ पर TT आपके पास आता है तो फिर वहाँ आपके साथ मिसबिहेव करता है, आपकी मार पिटाई कर देता है, तो फिर इस सूरत में आपके पास क्या कानूनी अधिकार है? क्योंकि यहाँ पर अगर आपके पास टिकट नहीं है तो TT आपके साथ मार पिटाई नहीं कर सकता है, बल्कि वे आपके ऊपर फाइन लगा सकता है। और यहाँ पर फाइन जो भी रेलवे एक्ट में प्रोविज़न है उसी के अकॉर्डिंग वह लगाएगा या नहीं कि वह मनमर्जी करेगा। तो दोस्तों, इसे जानने के लिए आप इस वीडियो में अंत तक बने रहें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो फिर चैनल को subscribe करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, ताकि मैं जब भी कोई ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप लोग के लिए अपलोड करूं तो फिर आप लोगों को उस वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। अगर TT आपके पास आता है और अगर टिकट नहीं है तो फिर वह आपके ऊपर फाइन लगाएगा, न कि आपकी पिटाई करेगा। और अगर ऐसा करता है तो आपको चाहिए कि आप फ़ोन से रिकॉर्डिंग कर लें। अगर आपके पास प्रूफ रहेगा तो जो भी TT होगा उसका बचना यहाँ पर मुश्किल होगा। और अगर आप वीडियो नहीं बना पाते हैं, यहाँ पर आपके पास सबूत नहीं होता है, फिर भी आपको कंप्लेन जरूर करनी चाहिए। यहाँ पर जो भी TT आता है, यहाँ पर उसका नेम प्लेट लगा होता है, उसका नाम मेंशन होता है। जी हाँ, तो आप गौर से देखें और नाम को नोट कर लें और फिर आपको कंप्लेन करना चाहिए। अब सवाल उठता है कि आप कंप्लेन कहाँ करेंगे। दोस्तों, आपके पास कंप्लेन करने का कई सारा प्लेटफॉर्म है। यहाँ पर रेलवे का जो ऑफिशियल ट्विटर हैंडल होता है, आप वहाँ पर ट्वीट कर सकते हैं। जी हाँ, यहाँ पर आपका जो भी पीएनआर नंबर है, आप अपने टिकट का सारा डिटेल और घटना का सारा डिटेल वहाँ पर मेंशन करके ट्वीट करें, फिर निश्चित ही यहाँ पर रिस्पॉन्स मिलेगा। या फिर आप 139 पर कॉल करके भी कंप्लेन को लॉन्च करवा सकते हैं। फिर वहाँ पर कंप्लेन करने के बाद निश्चित ही कार्रवाई होती है। या फिर रेलवे का एक ऐप है, रेलवे मदद ऐप, अगर आप उसे डाउनलोड कर लेते हैं तो आप वहाँ पर भी कंप्लेन कर सकते हैं। या फिर आपके पास एक और रास्ता है कि आप एक सादे कागज़ पर अपने पूरे कंप्लेन को लिखेंगे और फिर उसके बाद आप मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे को यहाँ पर लिख कर अपने कंप्लेन को रजिस्टर स्पीड पोस्ट के माध्यम से भेजेंगे। और जब आप स्पीड पोस्ट करते हैं, उसका जो भी रिसीविंग आपको पोस्ट ऑफिस से मिलता है, आप उसे सबूत के तौर पर रख लें। तो आप एक काम यह कर सकते हैं, या फिर आप उस TT के ऊपर पुलिस थाने में रिटर्न में कंप्लेन भी लॉन्च करा सकते हैं। अगर आपके कंप्लेन देने के बावजूद भी कोई कार्रवाई नहीं होती है तो फिर आप जिले के एसपी, यहाँ पर रेलवे में भी एसपी होते हैं, आप उन्हें रिटर्न में कंप्लेन कर सकते हैं, या फिर आप यहाँ पर वकील के माध्यम से कोर्ट में भी कंप्लेन कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर जितना सारा यहाँ पर प्लेटफॉर्म बताया, अगर आप इतना जगह कंप्लेन करेंगे तो फिर कहीं ना कहीं आपकी कंप्लेन को सुना जाएगा और निश्चित ही कार्रवाई होगी। तो यहाँ पर कोई भी अगर TT से संबंधित कंप्लेन हो तो आप 139 पर कंप्लेन कर सकते हैं, आप ट्विटर पर कंप्लेन कर सकते हैं, आप रेलवे मदद ऐप में जाकर कंप्लेन कर सकते हैं, आप मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे को रिटर्न में लिखकर अपने कंप्लेन को रजिस्टर्ड स्पीड पोस्ट के माध्यम से भेज सकते हैं। तो दोस्तों, मैं आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर मन में कोई भी सवाल है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, और अगर आप हमसे सीधे जुड़ना चाहते हैं, फ़ोन से बात करना चाहते हैं, मन में कोई भी सवाल है तो फिर आप हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो करें। मेरा इंस्टाग्राम पर यूजर नेम है pritesh1584, आप हमें फॉलो करें, मैसेज करें। और अगर फ़ोन से बात करना है तो फिर इंस्टाग्राम पर ही मैसेज करके अपॉइंटमेंट बुक कर लें। तो दोस्तों, आप इस वीडियो को अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में भी जरूर शेयर करें। हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक आप अपना और अपने परिवार का ख्याल रखें।